उपचुनाव बीतने के एक महीने से ज़्यादा समय के बाद आखिरकार मध्य प्रदेश में शिवराज केबिनेट का विस्तार हो गया है। इसके साथ ही सिंधिया समर्थक दो मंत्री तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत की शिवराज सरकार में एक बार फिर से री एंट्री हो गई है। राजभवन में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने दोनों नेता तुलसीराम सिलावट, गोविंद सिंह राजपूत को मंत्री पद की शपथ दिलाई। बता दें कि शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के अलावा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा, गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस भी मौजूद रहे। मध्य प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल रविवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे भोपाल पहुँची, जिसके बाद राजभवन में साढ़े बारह बजे शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया। इस आयोजन में ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक नेता तुलसी सिलावट, गोविंद सिंह राजपूत ने मंत्री पद की शपथ ली। सूत्रों की माने तो कोरोना संक्रमण को देखते हुए शपथ ग्रहण समारोह में 150 लोगों की ही व्यवस्था की गई थी। शपथ ग्रहण समारोह के दौरान कोरोना गाइडलाइन और प्रोटोकॉल का पालन किया गया। सूत्रों के मुताबिक सिंधिया समर्थक तुलसी सिलावट को एक बार फिर जल संसाधन मंत्रालय, वहीं गोविंद सिंह राजपूत को परिवहन और राजस्व विभाग मिलने की संभावना के साथ साथ पूरी उम्मीद भी जताई गई है। इससे पहले भी इन दोनों नेताओं को यहाँ मंत्री पद सौंपे गए थे। हालाँकि मंत्रालय में छह मंत्री पद रिक्त हैं, जिनमें दो पद पर ही अभी शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया जा रहा है। वहीं चार पर सहमति न बन पाने के कारण उम्मीद की जा रही है कि आगे भी शिवराज मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। बता दें कि मध्य प्रदेश में 28 सीटों पर हुए उपचुनाव के बाद परिणाम 10 नवंबर को आए थे, जिनमें से बीजेपी ने 19 सीटों पर जीत हासिल की थी। नौ सीटों पर कांग्रेस का कब्जा रहा, जिसके बाद से लगातार शिवराज मंत्रिमंडल विस्तार की चर्चा तेज हो चली थी। इस बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा सहित ज्योतिरादित्य सिंधिया की बैठकों का दौर भी चला।